बगला मुखी मंतर में इतनी शक्ति है कि हम किसी भी चीज़ को स्थम्वित कर सकते हैं चाहे वायू, चाहे आकाश, चाहे जल, चाहे पुत्वी, पुत्वी पर भूकम्भू या इन चारिसलियों को स्थम्वित करने की शक्ति थी पहला पहले इस अंसार में बगला मुखी का लिए बाविर्भाव कहां हुआ यह संसार कहता है कि नारायन्ट सरोवर हरीद्रा सरूवर पास यह इस भगाला पर प्रतुम के लिए उसको रोकने के लिए पहली बार गुजरात में नारायन्ट सरोवर आपने कभी देखा हुए या नी हुआ वहां नारायंट सरोवर में यह बगलामुखी की साधना पहली बार मंतर का उचारण भवान विश्णु ने भवान नारायंट ने किया था और वहां से बगलामुखी विद्या का आरम हो बगलामुखी की विद्या का आरम हम करते हुए हम आगे जो कारिकरम करते हैं बगला मुखी को किस प्रकार का मंतर करने से हमें सिष्ठी मिलेगी सरदुष्टा नाम को कब भी वियोग करना चाहिए इसका भी ज्ञान होना जरूरी है इसके बाद आज हम बमनेश्वरी माता के बारे में कहते हैं अगर बगला मुखी विद्या सभी तरफ है तो यहां बमनेश्वरी माता को स्थापन कैसी वा बमनेश्वरी माता को किसने स्थापन किया और इसकी फीछे का अर्थ क्या है यहां बमनेश्वरी माता को बगला मुखी के रूप में क्यों भूजा जाता है किसने स्थापन किया शाहिद आपके पास लोकोप्तियां बहुत सारी होगी, लेकिन जिस कालग ज्यान को, जिस कालग पुर्ष साधना को मैंने किया है, इससे पहले भी मैंने डख़ंगरगड में बगला मुखी के उस शेत्र में ही मैंने साधना संपन की थी, और मैंने पहली बार देखा था कि मा बम या आप सभी की मनोकाम ना फूर ना कर सकती हो, इसके बार या बताओ, तो मातब बमनिश्वरी कहती है कि एक जमानी की बाद, तीन सो साल पहले की बाद आता, सारे चर्टिसगड़ के राजाओं के पास बहुत सारी संपतिय थे और उसको लूटने के लिए बहुत सारे उन्हें लगा कि इससे आगे नहीं जा सकते हैं और आगे हम कैसे करना कैसा चाहिए तो उन्हें बगलाओं की पूजा की, बगलाओं की चरणों में प्रथना करके कहा, बगलाओं की इन सभी बुरायत बुरे लोगों को रोक सकती है, उनमें शक्ती है, तो इसका करे कैसा, त जोर से बमलेश्वरी का बाता है, बम कहना है, या मुण माँना बोलते हैं आम जिसा, वैसा जोर जोर से पुकारने लगे, कि यहां का धन लूप लिया गया और इसको छुपा गया गया, और बाद में उन्हें ने स्थम्बन विध्यास की स्थापना की और बगलावों की स्था करने के बाद माता बमलेश्वरी को किस तरह आराधना करने से मातम प्रसंद होती है, और इसका क्या है, तो इसके उपर सुर्ण का यंतर रखते हुए, मा बगलावों की स्थापना कर दी गई थी, और हम उस बगलावों की चरणों में नमस्कार करते हुए, यह कहते हैं कि उ आंच्या कलबलता नाम की मंदार विध्या यहां दी गई है, जो मा बगला मुखी की आरधना उस विधान से करता है, मा बगला मुखी उसकी इच्छा पुतने करते है, उसको आईश्या प्रदान करते है, उसको इच्छा देती है, बगला मुखी केवल स्थम्बन विध्या ह गया है, इस तबन V surely हमें पैसे के से प्रत होते हैं, लेकिन बग लामखी का एक और भी धान है, जिसे भक्तमंदर अविढ्स हां वांच환 कलबलता विढ्स्टर को वन्च्छा कणल विढ्सट विड्या का गया है उस वांचा के पुता विद्या के उस मंत्र को शायद ही कम लोगों ने आज तक बाहर या उजागर किया होगा जो आईश्वर यवान है जो बमलेश्वरी माता के पास इस मंत्र को करता है वो आईश्वर यवान होता ही है वो निश्चित रूप से वो अपने पास उन सारी अपनी जीवन की जो दरीदरता है अपनी जीवन की दरीदरता को या अपने उपर तंत्र करकी किसी ने अपने को बांद दिया है रोक दिया है या अपने व्यापार को अपने कारिये को तो उस थम्मर विद्या का, उस रोकने को रोक देकर मा उसके तंतर को निवारण करते हैं, उसके व्यापार का बंदन खोल दीती है और उसे स्रिष्ठ रूप से उसकी मनोकावना प्रोण करती है, उसे वादिश्या कलपड़ता विद्या कहा गया है अब आपको इस विज़्या कि अपने कितने भी उधारण दे बहुत कम है कभी-कभी मैं हमारे साथकों से समझाता है आपने देखा होगा कि महाभारत में भगवान स्रीकृष्ट ने अर्जन को गीता का उपदेश किया अब सब लोग ये तो जानते हैं कि गीता को उपदेश किया कि गीता को उपदेश करते समय हुआ ये कि जब-जब महाभारत में चार आक्षणी सेने कवरों का सेने एक तरफ खड़ा था एक तरफ पाड़ों का सेने कड़ा हो था और कृष्ण और अर्जन आये अर्जन ने कहा कि मैं देखना चाहता हूँ कि युद्ध में कौन कौन है कृष्ण ने मद्ध ले जाकर अपने रत को खड़ा किया अर्जन देखता क्या है दुरणाचार ये गुरू है पिश्म पितामा है कवरों सब भाई है धारिस सब बंदु है और अर्जन को एक ही समय में ऐसा निराय नहीराश आगिया वो इतना थक या इतना कहने लागा कि ये भगवान कृष्ण इन सभी को मारकर अगर मैं युद्ध जीतूंगा भी तो मुझे ऐसा राजन नहीं चाहिए अपने आपको मारता है अपने गुरू को मारता है अपने पिटा मारता है अपने लोग ओं को मारता है तो अशा युद्ध जीत कर में इस इस राज़ी को छो करने ऑप मुझे नहीं चाहिए मैं एधने नहीं करोंगा कृष्ण अपरभ हो गहे driving to satu का पता है फ्रिष्ण को बात समझ मैं फ्रिष्ण को लगा कि कवरों में श्रकुनी मामा जो था उसके सामने सभी लोगों न एक फी बात कही थी अगर आप एक अर्जुन को रोग लेते हैं तो हम पांड़ों को जीज जा सकते हैं अगर अजन को रोक लेते हैं, तो हम अजन को रोक लेते हैं, तो एक काम हम बाड़ों को जीश सकते हैं। और शपुनी ने अपने ही गुरुकुल के महारशिव्यास और उनके शिश्यों को ऐसे रोकुं को बलाकर कहा, कि इस अर्जन को किस तरह रोका जाए, आप इसका कुछ ने कोई उपाय बताओ, तो उनने कहा, एक बात कर सकते हैं, अर्जन के बुद्धी को स्थंबित कर सकते हैं, अर्जन के सस्त्रों को स्थंबित कर सकते हैं, मैं उसके उपर आज़ात में बगलाम की प्रयोग कर देता और उनने बगलाम की प्रयोग किया और अर्जन जब युद्ध में आए तो क्या देखते हैं कि उनका बुद्धी काम नहीं कर रही है युद्ध के लिए उन नहीं चाह रहे है और युद्ध नहीं करना चाहते हैं और कृष्ण वहाँ बैठे हैं और इसका द्यान कियवल कृष्ण को था। कृष्ण ने देखा कि अर्जन ऐसा क्यों रुख गया है यहाने के बार। और कृष्ण ने उसकी तोड़ी तो करना कैसे है। वहाँ खोड़े हाती चिंगाड मार रहे थे, सैनिक युद्ध के लिए ततपर थे। तब कृष्ण को इधर अर्जन को समझाना था और युद्ध करना था। तो कृष्ण ने पहली बार वहाँ क्या दिखा कि पहले हाती चिंगाड रहे हैं, इन सैनिकों को रोकना है और उन्हें बगला मुख की स्थमर विद्या की आपको पता है। अगर युद्ध चल रहा हो, वहाँ गीता का उपदेश कम से कम कुछ भी नहीं हो, तो तीन घंडे तो बात करें होंगे, तीन घंडे तक क्या हाथी खड़े रहे होंगे, खोड़े खड़े रहे होंगे, सहले खड़े रहे होंगे, तीन घंडे ये दोनों बात कर रहे थे, वो तो तलवार लेकर उपर आने रिखते, तो यह कैसी बात हुई कि वहां युद्ध में रहे हैं, और कृष्ण ने पग्लाम की कहते हुए, स्थम्मित करते हुए, गीता का उपदेश किया, क्या इस किसी महाभरत में आपने सुना हैं, कहीं आपको किसी ने बताया है क्या इस इसा हुआ है, यह विध्या थी, इस विध्या का जब तो उभियोग किया, तब कहीं आप उसके बाद में गीता को उपदेश करके अपना विश्वरू बताने के बाद, स्थम्मित अर्जन की बुद्धी काम कर गई, और उसने क्रिश्न को कहा, क्रिश्नमदे जगत गुरू है क्रिश्न, आज से तुम मेरे गुरू हो, तुम जो भी कहोगे मैं करूंगा, एक विध्यी ने मुझे आइसा ही प्रश्नमदी किया, कि प्रभू क्या आर्जन को पाप नहीं लगा क्या, दुरूनाचारे तो उनको गुरू थे, उनके गुरू को उसने मार लिया, यह फूरू नीती थी, एक दुष्न शडएन्ध रथा, तब जो गुरू जुप बैटकर अपने शिशे को नंगा होते वे देखता है, क्या वो गुरू कहलाने के लाइक है, जो गुरू शिशे की रक्षा नहीं करता, वो गुरू कहलाने के लायक ही नहीं है, इसलिए यह वो मा लागान करते हैं तो तब बगलांगी का मन्तर करना रिष्टिका आगिया मैंने इस बगलांगी के मंतर को बहुत सारे ऐसे लोग हो गया है बहुत Chief बथा एसे करते हैं गुरू जी मैं क्या बताउ उं हमारे वोग उता है है ले दो जिता है धो जोटा केस है और बगलाव कोगी मुखी YEH का मंत्र वो PvE करता है तो मैंने धेखा है अग्ला वाला उसके मुह से बात भी नहीं निकली और यह लोग जीत गये हैं अगरeda दुष्टता है तो बगलाव के 97 है बगलाव कउम्त्र है और यह अभी आपको मैंने एक छुटी सिस्तम विद्या के बारे मिता है कीस को चल्व को आपको एक Vamakshetha नाम के गुरुते जो तारा महाँविद्या Universe बेरा कभी तो तारा खशेत्र है तारा कशेत्र में तारा के Vamakshetha नाम के अगुरी होए है एक तांत्री खोए जो तारा को लेकिन एक बाड उस नजी को इतनी बाड आई कि वह वहाँ जाने से रुके तब उनने कहा कि मा तारा में तेरे पास कैसे आउं ये बाड नजी में बाड आगई है तब तारा ने उनकी गुरु को कहा तो तुमारे गुरु को पूछ उसका मार्ग बतलाएं गाई और उनकी प्रश्मित हो गई और इनको मार्ग दिया गया और वह आगे चलते हैं यह बहुत 1922 यह चोरेश्यकी जब मौमक शेपा गुरू थे तब की बात है तो आज भी विद्याएं हैं आज भी साथनाएं हैं लेकिन हम साथना को एक योग की गुरू से योग के मंतर देते हुए अग को किये वाला यह गुरू चाहिता और हुना को सद्द्र करने वाला गुरू चाहिता कैका यह हैं अगर मैं भूत बार बोलता हूं मैं 10th Class पास नहीं हूं अगर मिद्रने वाज शेए नहीं हुँ और बारावय को कर्छावारे को पढ़ाता हुए तो मेरी पढ़ाई चलेगी मेरी बढ़ावी को काई उसका ज्ञान होगा पहरे तू सिद्ध जब तक नहीं होता तू बारावी पास नहीं करता तब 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 अगर बारावी को भी सिखाता है दस्वी को भी सिखाता है तो इसे सिखाने में को मतलब है लेकिन तुही दस्विफास नहीं और बारावे को सिखाता है तो वो न्यान कहां से प्राप्त होगा उसी तरह तुछ अब तक सिध्धा नहीं है तब तक आगे वाले को तू कहें नहीं सकता तुप पहले सिद्ध हो के बता तो एक ज़ा साधना करके बता कितने साधना की है और यसल sequel सिध्धी प्राप्त होई बहुत सारे लोग आज भी कहते हैं कि शक्तिपा और दिक्षा द्वारा बीना साधना के काम नहीं होता, खाना जब तब फकता नहीं, तब तब खाना खाएंगे, नहीं, बिना खाना खाए, ऐसा कोई नहीं, कि मैं तुम्हें शक्तिपात रिक्षा और शक्ति आई, बिना खाए, आप रह सकते हो, मैं शक्तिपात देता हूँ, आप खाना मत खाओ, आपको शक्ति मिल जाएगी, ऐसा हो सकता है, किसे ने कहा है आपको, खाना तुम्हें खाना करने के बाद हम उशक्तिपाद को लें ने तुम गुरुए ने सिदा शुम जाने की बात कही, और हमें कभी और और किया जाता है? इस लिए और क्या चाहिए है? हम अगये खुए टिरे को योगे गुरु मिले और क्या चाहिए? यह जए लिग्ना घुछ के बात माथा है Heए गुरु को प्रसंदध किया है और वो योग्यो गुरु किस तरह प्रसन्न होता है वो योग्यो गुरु प्रसन्न होता है तुम तो दश्माहन की जाओं को सिद्धगर तू साधना कर तू गुरु मंतर जब कर तब प्रसन्न होता है और तब प्रसन्न होता है तो सारी कालिये सारे कालिये होते है क्या ऐसा हु पितने नहीं आती और उसको अब शक्तिबात देते हैं तो क्या उसी था हुआ? उसके बाद साथना हैं? उसने कुछ बताया कि इस संसार में सित्या है, इसा कुछ बताया? मैं आज 22 साल से बैठा हूँ, मेरे बाद कोई करड़ो कदी नहीं थे, ना मेरे साथ से करड़ो कदी थ केवल और केवल साथनाओं के बलपर आज जो मैं आश्रम चला रहा हूँ, वो साथनाओं किसी के पास जाकर पूछ सकते हैं, कि मैंने कोई रसीब काटी है कि निकल जेतना कितर बांते समय कि तुम्हारे पास से 10 लाख, 12 लाख लिया हूँ, आप पूछ सकते हैं केवल और के आगे बढ़ रहा हूँ, किसी का काम होता है, तोशिश है, वो अपनी दुश्टी से ही देगा कि प्रभू, आपके पास आये साथना किया, मेरा काल संपन हुआ, यह देखो, मैं आपको यह दे रहा हूँ, लेकिन मैं किसी को उंगली उठा कर या उसा गला बगड़ कर मैंने पैसे कभी नहीं मांगा, यह चाहिए, चाहिए, ऐसा नहीं कहा हूँ, मेरे से जितना प्रहत्न होता है, मैं उतना प्रहत्न करते हूँ, उसकी साधनाओं के मार्क को सुखम करता हूँ, और साधनाओं के मार्क से सिद्धी मिलती है, यह मेरा कथन है, और मैं इस मार्क पर चल वो उस जूपडी के पास गए और उनने सन्यासी को घरता है कि केवल पांच घर की भिक्षा मांगे। वो पांच घर में भिक्षा मिले तो खाएं नहीं तो वैसा है उस दिन उपवास के साथ ही रहे। और वो जहां भी भूनते उस जंगल में जा रहे चलते जा रहे थे तो उनको केवल एक ही जूपडी दिखी। जब उस जूपडी के पास गए और उनने अलख लगाई कि ओम भवती भिक्षाम दी। एक बार बोलें दूसरी बार बोलें और तीसरी बार एक फटी हुई साड़ी में एक स्त्री अंदर से बाहर आई। और उसने कहा ये प्रभू आप कौन भी है आप तो सन्यासी दिखने आती की है ये मैं बात जानती हूँ। मेरे पती जंगल में लगड़ में काटने के लिए गये हैं और बाहर लाने के लिए गये हैं। और हम, हमारे पास अगर व्रक्ष से फल गिरता है, तो उसे इत्रे पच्छ से फल भी नहीं तोड़ते, यह मेरे पती की आग्या है, कोई दिया तो खाते हैं, ने तो हम उपाौसे रहते हैं, मेरे पती कल गए थे, तो कल गुलर के दो फल नीचे पड़े थे, वो दो फल लेकर आये और उन फलों में से एक फल उनका उन्हों काने के बाद मैं खाती हूं दूसरा फीर ऐसे दो ही फल मेरे पास है मैं इसके सिवा पूसह नहीं जानती अजीते हैं हम तो प्रभू मेरे पदी को देने वाला फल तो मैं निकाल के रखती हूँ एक फल है मैं आपके भिक्षा के पात्र में मैं डाल देती हूँ शंकराचारी के अंखों में आंसो है शंकराचारी के अंखों में आंसो है वो कहने लगे प्रभू आपने भी मुझे किस घर पर भीजा किस दर्वाजे पर भीजा कि इतनी दरीत रिवाजा जिस घर में है उस घर में अगर मैं भीक्षा मांगू और वो अपना खुद पियावा दे रही है तो तब उन्हें ने माता लक्शमी की इस्तुती कि और कहा कि मां मैं जिस घर में जाओं उस घर में अगर दरित रहता हो ऐसे घर में मां उनके आंखों में आउसे देखकर अगर मैं लेता हूं तो उसका शाफ मुझे लगेगा मैं चाहता हूं कि एक्षिम मा तु इस घर को धन्धन में से भर दे और उन्हें कनकधारा स्तोत्र का और कनकधारा इंत्र के बारे में आज आप सब लोग सुनते हैं कनकधारा स्तोत्र की स्तुजी की और उस घर में उस गूलर के फुलों के वहां फलों का वरशा हुई और वे धनवान बन गए उसने देखा कि पहाण लगा गया है उसे गुरू कहते है और उसे शिष्य कहते है जो अपने शिष्य को सब दे और शिष्य से मांगे उसे गुरू का गया है शिष्य से शीन ले ये गुरू नहीं कहला जाता ये गुरू नहीं है शिष्ट को हम दे सके उसे गुरू का गया है शिष्ट से अगर लेकर शिष्ट के नाम पर जीता है तो गुरू कहलाने के लाइग में यह मैं समझता हूँ और मैंने शास्तर को ऐसे ही पढ़ा है चाहे श्रेडी के साही बाबा लो पाँ चाहे रामक्र्षन प्रवांस लो रामक्रशन प्रवांस आज घुरू कहला है अपको पता एक बार उनका उनका पीमाँ है पढ़ा हो उनके साथ रहा करता ता कभी रामक्रशन प्रवांस को भूशता था कि तुम एक पैसा भी नहीं लेEr थे वो कहते कालिका माता की पास नवी देल दो व हूभी नवी दिखा के रहते थेas पैसा मेरे पास मतला reference मैं पैसा रहते है आएम आथे पलओं मेरे शरीर को फांटे आते हैं एक तह मुचले और कहा, कि यहां कुछ नहीं चीज़ रखनी वाली चीज़ रखी हुए, तो इसे पहले निकाल दो, सब ने देखा क्या रखा हूए, उसके नीचे ठोड़े से अपने काइंच रखे हुए थे पैसों के, उनने देखा कि इसे पहले निकाल दो, यह नहीं चाहत आईसे हुए तभी आज उनके पुसास अश्टमास सेत्या है अज ऐसा कोई जिला है आईसा कोई राष्ट भारत में नहीं है जहां रामकृष्णमठ नहीं है आज उनके पास अश्टा इचे हो यह काम करता है उनके पूछना नहीं पड़ा आज एक उनकी संगमरवट के मंदरे मठ रामकृष्णमठ हर एक स्टेट में आपको मिलेंगे यहीं नहीं तो बाहर विदेशों में मिलेंगे ऐसे थे रामकृष्णमठ और ऐसे थे उनके शिश्य वेकानना जो वेकानन को भी पूछा गया तो उनने कहा कि जो गुरू शिश्य को दे सकता है कभी गुरुजी ने भी मुझे एक बार ऐसे प्रविश्य में आप अगर सुनते हो तो गुरुजी ने कहा था रामकृष्णमठ परमांस वेकानन अके लेके गुरू थे या उनके पास और दो-चार शिश्य थे गुरू थे ग शिश्य को आखरी दम तक उसको उसकी चाहत पूर नहीं करता तो गुरू कहलाने के लिए लायक नहीं है क्या है आज कर यह हो रहा है आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम कहां रुके हुए हैं हमें क्या चाहिए अगर भौतिकता ही हमें चाहिए भौतिकता ही चाहिए तो हम गुरु बदलते रेते हैं, एक गुरु गया, दूसरा गया, तीसरा गया, तीसरा गया, तीसरा गया, जिसके पास काम नहीं हुआ, वो हमारा गुरु, जिसके पास काम नहीं हुआ, गुरु नहीं हुआ, क्या ये विधान है, जैसे पत्ति ने पती को छोड़ के जा रही है, य हम उसे कैसे प्राप्त करें और कैसे उस शुष्य संबंद को जागूत रखे करें मेरा यह एकी चिंतन रहा है कि गुरु देने वाला गुरुत्व को प्रदान करने वाला और शुष्य का अपने जीवन के अंतिया में गुरुजी बार-बार बहुत-बार अपने कहते हैं सुन मिलेकर आता है और तुम्हारे तुम्हें भुकारता है और वो चला जाता है तो इसका अर्थ क्या है इसका अर्थ यह है कि गुरु तुम्हारे पुछे खड़े में 25 जन्मों से भी भलाई बुराई देखते हुए तुम्हें दे जा रहे है क्या इसे गुरु आज मिलेंगे आज जिस ग्यान को परम्पुनिय सर्गुर्देम जी डाक्टर नानस की माल जी परम्पुनिय स्वावनिक्लेश्वाइन दिया है इस संसार में शायद ही अब की गुरू में किसी ने ग्यान दिया है कोई यह साथना है बताने वाला नहीं सभी लोग आओ मेरे पाउं पड़ो तुम्हे आश्रवाद देता हूं तुम चले जाओ यह कहने वारे हैं मिलेंगे लेकिन तुम्हे साथक नहीं बनाएं तुम जंगल पे भी रहो तो जी सको ऐसी साथना तुमारे पास चाहिए तुम ज खारा है वो भी कोई मारने आए तो डरता है पशो अपने इसको जन्म देता है पशों को जन्म देता है मर जाता है तुम्हारे मर पुर्शों में फरक क्या है तुम खाते हुए दस लोगों को खिलानी की क्रिया करते हो उसे देवत वका गया उसे संतर्त उसे रुशितत वका आज हमारे पास रुशी थे, जिने के पास कामधेनों नाम की गाय रहती थी, जिने के पास कलफुरुक्ष नाम को ये रहता था, राजाएं उनके पास आकर जब करस्ट में होते थे, तो उन विद्याओं से उनका उनके पास न्यान लिया करते थे, उन कामधेनों से आपने वस हम वीद्याओं का ज्ञा नहीं प्राक्त करते तब तक हमें इस संसार में हम कुछ प्राफ्त नहीं कर सकते आपने सुना हो की व्यास महरुषी अपने एक वॉलमःक महरुषी अपने रामंड़ के लिखते है कि अदि पंचवटी में सीता अमाता बैठी थी और उसने सोने की हिरन को देखा, तो रामचंद भी देखा, देखो देखो सोने का हिरन, रामचंद भी देखा, और कहा क्या सिता तुम चाहती हो, तो सिता ने कहा हम सोने का हिरन चाहती हो, बहुत अच्छा है ना, हम पंचवटी में जब तक रेंगे उसको पालेंगे, रामच क्या करेगी मैं तो शक्तिवान मैं मेरे सीटा के लिए लाने के जाओंगा राम भागते करे अरो हिरन जो मरीश था रावन का भीजा हुआ था मारीश भी वहिश्दों था और उसने जब रावन ने कहा कि देख मारीश मैं सीटा को उठा के नहीं ला सकता जब तक राम जंद ज उसके साथ है, तो रामसंद जी को बाज़ों में ले जा, मैं सिता को उठागी ले जाओंगा, क्योंकि उसने मेरी बेहन सिर्फ उनका के आंख काटें, मैं उसको ले जाओंगा, ये बात रावन जो कहता है, और मरेश को कहता है कि तू कुछ भी करमाया, लेकिन तो रामसंद ज क्योना मैं लेकर, जू कहता है, खब का रामसंद जेमाओंगाई कि आंख को भी कमास्त금 तो जाओंगा का, जाओंगा, जा नहीं हुआनि को लेक क मैं लेकिन है, लेकिन जा ओ Minister N nessाईज को सब चाई।